गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, I am Dr. Sarita Khendilwal from JDB Government Girls College, Kota स्टूडेंट हम जैसा की BSC Part 2nd की लास यूनिट जो की Nitrogen Containing Compounds है उसकी स्टेडी कर रहे हैं, प्रीविज लेक्चर में हमने Nitro-Arene की बहुती important chemical reaction nucleophilic substitution reaction देकी थी, लेकिन आज की lecture में हम Nitro-Arene की जो सबसे important चीज़ है जहां से generally competitive exams में question पूचे जाते हैं, reduction उसकी बात करेंगे Nitro-Arene का जो reduction होता है, वो अलग-अलग माध्यम में करवाया जा सकता है अमलिये में भी, उदासी में भी और शारिये माध्यम में होता है अमलिये माध्यम की pH साथ से कम होगी, शारिये माध्यम की pH साथ से जादा होगी और neutral माध्यम की pH साथ के करीब होगी, साथ होगी तो pH का जो है, वो product पे काफी प्रभाब पड़ता है pH change होते ही Nitro-Arene के reduction से अलग product बनने शुरू हो जाते है तो हम देखेंगे पहली बाद तो कि संभावी जो product है, वो कौन-कौन से हो सकते है Nitro-Alkane के बच्चों ये एक Nitro-Sumoo है अगर इसका reduction कराते हैं तो हमें Nitro-Sumoo मिल सकता है और further reduction कराते हैं तो Hydroxy Amine Sumoo मिल सकता है और finally अगर complete reduction करा देते हैं तो NH2 में convert हो जाता है तो NO2 के complete reduction से तो हमें NH2 मिलता है लेकिन अगर उसका partial reduction होता है तो हमें Nitro-Sumoo भी मिल सकता है और Hydroxy Amine Sumoo भी मिल सकता है तो depend करता है कि जो Nitro-Arene है उसमें Nitro-Sumoo का reduction partial हो रहा है complete हो रहा है, partial हो रहा है यही कारण है कि जो अलग-अलग माध्यम है उसमें अलग-अलग product मिलते हैं बच्चो ऐसा भी देखा गया है कि जो reduction जो होता है उससे जो product मिलते हैं वे भी आपस में addition reaction देके कुछ biomolecular compound का निर्मान भी कर लेते हैं मतलब जो दो product बना आपका और वो product आपस में जुड़ गए दो molecule जुड़ गए तो यह भी final product के रूप में कही बार देखा गया है तो यह तो थी possibility की reduction से क्या-क्या product मिल सकते हैं अब हम अलग-अलग माध्यम लेते हैं और हम देखते हैं कि किस माध्यम में कौन सा product मिलता है सबसे पहले हम देखेंगे reduction in acidic medium acidic medium में जो nitro-alkane होता है उनका complete oxidation हो जाता है reduction हो जाता है sorry बच्चों और NO2 group जो है वो NH2 group में बदल जाता है यहाँ पर आपको दिख रहा है nitro-benzene अगर इसका acidic medium में reduction कराया जाता है तो NO2 group NH2 group में बदल जाएगा और आपको aniline मिल रहा है complete reduction के लिए 6H मतलब 3 बार reduction होता है 2H, 2H, 2H करके तो 6 hydrogen की ज़रत होती है तो यह तो हो गया reduction में क्या product मिला है अब हम बात करते हैं कि जो acidic medium है वो कौन-कौन से है जिनमें की nitro-alkane का reduction कराया सकता है तो सामानेते धातू plus SCL या salt plus SCL लिए जाते हैं धातू में जैसे iron, zinc वे tin इन तीनों को ले सकते हैं SCL के साथ zinc SCL, iron SCL, tin SCL या तो यह acidic medium होता है या tin chloride plus SCL, ti CL3 plus SCL तो यह जो सारी medium है यह है आपके acidic medium इनकी presence में अगर reaction कराया जाती है तो complete reduction होगा और aniline final product के रोप में मिल जाएगा तो यह तो हो गया reduction of nitro-aniline in acidic medium अब हम बात करते हैं reduction in neutral medium बच्चोष जो neutral medium होता है उसमें भी अलग-अलग reagent की presence में अलग-अलग product मिलते हैं फूर एक्जामपल फस्ट देखते हैं अगर iron powder वे भाप भाप क्या होता है water steam इसका यूज किया जाए तो नाइट्रोसो एरीन मनता है नाइट्रोसो एरीन का निर्मान होता है लेकिन यदि reducing agent में zinc और NH4Cl का लिया जाता है तो hydroxyl amine का निर्मान होता है ठीक है तो आपने देखा दोनों में ही नाइट्रो बेंजीन है लेकिन iron और भाप की presence में नाइट्रोसो बेंजीन मिला और यहां hydroxyl amine मिला तो देखा आपने कि अलग-अलग माध्यम लिये उदासीन फिर भी अलग-अलग product मिले अब हम देखते हैं reduction in alkaline medium शारिय माध्यम में किस तरह से reduction होता है यह देखा गया कि जब नाइट्रो बेंजीन का शारिय माध्यम में reduction कराने पर कई bionuclear yogic मिलते हैं दो benzen वाले उत्पाद मिलते हैं इसका मतलब यह है कि जो दो product बने वो आपस में जुड़ जाते हैं आप देखें कि नाइट्रो बेंजीन मना product या phenyl hydroxyl amine मना दो possibility हैं यह आपस में जुड़ गए इनके बीच में dehydration हो गया और एज्वक्सी बेंजीन आपको मिल गया तो जब शारिय माध्यम में कराया जाता है कुछ नाइट्रो एरीन्स होते हैं वो तो नाइट्रो बेंजीन में बदल जाते हैं और कुछ नाइट्रो एरीन्स होते हैं वो phenyl hydroxyl amine में बदल जाते हैं यह नाइट्रो बेंजीन और phenyl hydroxyl amine आपस में reaction कर लेते हैं water निकल जाता है और एज्वक्सी बेंजीन का निर्मान होता है ये एजोक्सी बेंजीन का फिर रेड़क्शन होता है और एजोक्सी बेंजीन के रेड़क्शन से एजो बेंजीन का निर्मान होता है एजो बेंजीन का फर्दर रेड़क्शन होता है उससे हाइड्रेजो बेंजीन का निर्मान होता है और हाइड्रो जो बेंजीन का फर्दर एनिलीम का निर्मान होता है तो आप अलग-अलग step पे यहां अलग-अलग product मिल रहे हैं तो आप देखेंगे कि शारिये reduction जब होता है basic reduction जब कराया जाता है तो कई variety of product बनने की संभावना होती है और इसी में आपको बाय नुक्लियर कंपॉंड भी मिल सकता है अब बात आती है कि कौन से प्रड़ेक्ट मनेगा तो ये डिपेंड करता है अब चायक ये रिद्यूसिंग एजिन्ट की प्रकरती पार यदि शारिये सोडियम आर्सेनाइट बेसिक सोडियम आर्सेनाइट के साथ रियक्शन कराते हैं तो हमें एजोक्सी बेंजीन फाइनल प्रड़ेक्ट मिलता है तो अगर अबजेक्टिव आ गया कि सोडियम आर्सेनाइट की प्रेजिंस में मेजर प्रड़ेक्ट क्या है तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि उसकी presence में major product ऐजोक्सी बेंजीन है ठीक है जब नाइट्रो बेंजीन का reduction basic sodium stainite या zinc वे methanol के उसाथ कराया जाता है तो ऐजो बेंजीन final product मिलता है तो आपने देखा sodium stainite ले लो या zinc methanol solution ले लो ऐजो बेंजीन final product मिलता है यहाँ पर दे रखा है यहाँ पर phenyl hydroxyl amine मिला और उनकी आपस में reaction होके ऐजो बेंजीन बन गया यदि zinc dust वे के वेज के साथ reducing agent ले और उसके साथ reduction कराया जाए तो ऐजो बेंजीन final product मिलता है तो अपने तीन condition देखी तीन condition में तीन अलग अलग product मिले अलग अलग reducing agent की presence में अलग अलग product मिले बच्चो आपको इसे अच्छे से memorize करना है आखे बंद करके आपको पूछे कि sodium arsenide की presence में क्या मिलता है sodium arsenide की presence में क्या मिलता है zinc dust और QH की presence में क्या मिलता है तो आपको आखे बंद करके आपको प्रडिक्ट पता होना चाहिए ये काफी competitive exams में पूछा जाता है अब हम एक fourth type का भी reduction आप देखा गया है नाइट्रो एलकेन का जिसे हम कहते हैं electrolytic reduction इसकी जो सबसे पहले study की थी वो heber scientist ने की थी जो reduction होता है वो दो steps में पूरा होता है नाइट्रो बेंजीन नाइट्रो सो बेंजीन बनाता है फिर phenyl hydroxylamine बनता है और finally aniline बनता है तो primary जब वो electrolytic reduction कराया जाता है तो जो acidic और basic condition में product मनते हैं वैसे ही करते हैं लेकिन ये उत्पात फिर परस पर अभी करिया करके दुत्य रासा ही नहीं कभी किरा जारा अंती मुत्पान मिलाते हैं जब acidic और basic minimum में कराया जाता है तो ये final product मिल जाते हैं लेकिन जब electrolytic condition में कराया जाता है तो इनकी secondary chemical reaction होती है और फिर final product मिलता है alcohol में nitrobenzen के electrolytic reduction से aniline मिलती है ठीक है? क्या मिलता है final product aniline भी देखिए nitrobenzen के concentrate S2SO4 वाला solution ले ले और हम उसकी electrolytic वो कराएं तो ये आपको मिलता है पैरा amino phenol जो phenyl hydroxine amine simple बन रहा है उसका rearrangement हो जाता है तो शारिय माद्यम में अगर electrolytic reduction कराते हैं तो वो सभी product बनते हैं जो शारिय माद्यम में reduction से बनते हैं तो बच्चो आपने यहां देखा कि जो electrolytic reduction होता है उसका भी कोई माद्यम हो सकता है acidic हो सकता है basic हो सकता है neutral हो सकता है लेकिन जो इनके final product होते हैं वो अलग होते हैं ये जो B वाला example है ये काफी questions competitive exam में पूचा गया है क्योंकि आपने देखा कि simple अगर हम reduction कराते हैं तो hydroxylamine मनता है लेकिन जब हम electrolytic reduction करा रहे हैं तो इन में rearrangement हो जाता है और para amino phenol मिलता है तो आपको electrolytic reduction में भी आपको माद्यम के according क्या product बन रहा है वो आपको याद करना है तो बच्चो ये थी reduction of nitrogen in acidic, basic, neutral and electrolytic medium ये काफी important है आपको हर एक medium का आपको reagent और product याद होना चाहिए memorize होनी चाहिए चाहिए तो आप इसे एक tabular form में बना के अपने लिए notes बना सकते हैं अब next reaction देखते है electrophilic substitution reaction बच्चो electrophilic substitution reaction होती है ये aromatic compound की significance reaction होती है symbolic reaction होती है जादतर aromatic compound ये reaction देते ही है इसमें क्या होता है एक edge का replacement electrophile पर हो जाता है मैंने nucleophilic substitution reaction के दोरानी आपको बताया था कि अगर nitro compound में electrophilic substitution reaction होगी तो वो कौन सी position पे होगी meta position पे होगी क्योंकि meta position ही सबसे ज़्यादा electronically rich है क्योंकि NO2 sum के minus IEV minus M प्रभाव के कारण और तो और पहरा position तो काफी electron deficient हो जाती है तो पहली बात तो आगए meta position पे होती है दूसरी बात आती है कि अगर मैं comparison करूं benzen और nitro benzen में तो electrophilic substitution reaction की जो rate होगी वो nitro benzen में कम होती है क्योंकि nitro benzen में nitro smoke की पस्तिती के कारण ये जो ring होती है वो electron deficient हो जाती है और इसमें electrophil के attack की जो rate होती है वो कम हो जाती है तो होती तो है लेकिन उतनी speed से नहीं होती जितनी की benzene में होती है तो minus जो NO2 का minus I वे minus M effect है वो इनकी electrophilic substitution reaction के प्रती जो दर है वो कम कर देता है यही कारण है कि जो NO2 ग्रूप होता है उसे हम deactivated group कहते है क्योंकि यह rate of reaction towards electrophilic substitution decrease due to the presence of NO2 which shows minus I वे minus M effect अब हम कुछ इसकी electrophilic substitution reactions देख लेते हैं फर्स्ट है नाइट्रेशन होता है 100 degree temperature पे नाइट्रो बेंजीन के नाइट्रेशन से मेटा डाइ नाइट्रो बेंजीन मिलता है नाइट्रेशन होता है कंसंट्रेट HNO3 प्लस कंसंट्रेट H204 की presence में 100 degree ताप पे दूसरी reaction है हेलोजीनेशन हेलोजीनेशन होता है AL-CL3 की presence में CL2 react करता है वोई मेटा उत्पाद बनेगा मेटा नाइट्रो बेंजीन पर जब हेलोजीनेशन होता है तो मेटा क्लोरो नाइट्रो बेंजीन आपको दिख रहा है कि ये मेटा पोजीशन पे सब्सिट्यूशन हो गया अब सल्फोनेशन सल्फोनेशन होता है वो फ्यूमिंग H2SO4 के साथ होता है और मेटा पोजीशन पे SO3H ग्रूप आके जुड़ जाता है तो ये तो हो गए इसकी एलेक्ट्रो फिलिक सब्सिट्यूशन रियक्शन बच्चो जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि जो नाइट्रो एलकें होता है नाइट्रो ग्रूप होता है वो डिक्टिवेटिट ग्रूप होता है इसे के कारण बेंजीन दुरिंग आपने देखा थाHey फॡ्रीडल जो बेंजीन या नाइट्रो ग्रूप डी एक्टिवेटेट ग्रूप होता है अब हम नाइट्रो बैंजीन के उप्योग देख लेते हैं यह नाइट्रो बैंजीन का कहां कहां यूज होता है कर्पिन क्रिय CMS के रूप में होता है कार्बिनिक ऑक्तिडाइजिग तो यह ख़ुद फीडल काफ रियक्शन नहीं देता नहीं होता है WILL necesit निर्मान होता है उसमें अच्छी प्रश की पॉलिश के सिंतिस में भी होता है और कड़वे बादाम के तेल में मिलावटी प्रधार्थ के रूप में इसका यूज होता है तो यह थे कि कहां कहां नाइट्रो बेंजीन का यूज हो सकता है तो बच्चो आज के लेक्चर में हमने हम खतम करते हैं आज के लेक्चर में हमने नाइट्रो एरिन्स की भी सारी केमिकल रियक्शन्स देख ली जिसमें की रिड़क्शन रियक्शन्स काफी इंपॉर्टेंट थी तो student आज का lecture यहीं कतम करते हैं, next lecture में इसी का कोई important topic लेंगे, thank you so much students